लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें जा गंदो, हॉस्पिटल के सामने खड़ों क्यों फूफू कर रहा है? पीबी बीमार है, अंदर है क्या हो आप आपी को? वही औरतों वाली बीमारी सिग्रेट कितना की है? दस रुपे गी? दस रुपे गी, और जेब में किती पड़ी? एक और है मरने के लिए तेरे पास पैसे हैं, लेकिन बीवी को मौत से बचाने के लिए पैसे नहीं है क्या बख रहा है? यह देख, मौत लखी इस पे मौत और यह सानिटी पैट पे जिंदगी हस मत दो सिग्रेट के पैसे से भावी को ऐसी खतरनाग बिमारी जो महावरी के वक गंदा कपड़ा इस्तमाल करने से हो सकती है, उससे बचा सकता है और सिगरेट ना पीने से अपने आपको भी खतरनाक बिमारी से बचा सकता है यानि कि मौत के पैसे से दो जिंदगी खरीच सकता है तू एक अपनी और एक अपनी बीवी की सोच अभास हीरोगिरी यह पीने में नहीं है यह देने में हीरोगिरी यह देने में नहीं है है कि शीच यह फार्मूला लेकँ तुम लोग फॉर जी होल स्क्वाइर इकवल टू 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 एव फॉर टू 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 जो फॉर यह जीरो नहीं बेश्वी सेक्स ए मेरे साथ नातक मत कर मुझे पागल बना रहा है क्या मैंने पेशंबर देख लिए पढ़ाई पर ध्यान दोगे तभी तुम लोग अच्छे डॉक्टर या इंजिनियर बनोगे अगर ऐसे मस्ती करोगे तो किसी दुकान में इडली सांबर की चटनी परोसोगे तुम हस क्यों रहे हो तुम्हें ही बोल रहा हूं मै समझ गया है अब ज्यान दो इदर ठीक है अब मैं हार मानता हूं चल तेरी बारी कोई जरूरत नहीं है हम लोग इसके बात मान लेते हैं मना लाइफ में कुछ भी नहीं बनेंगे अब पागल अगर इसने ठीक से पढ़ाई की होती है तो यह डॉक्टर या एंजिनियर होता क कुछ बेवकूफ है इसलिए तो यहां टीचर है अगर इसे जॉब मिल सकता है तो हमें क्यों नहीं मिल सकता है सही बोल रहा है साब जी साब जी नमस्कार हां बोलिए छटी क्लास का सी डिविजन कहां है यहीं है यह मेरा पोता है इसने आज ही स्कूल में दाखिला लिया है तो इसे भी बिठा लीजिए अंदर आदे बिटा जाओ जाओ हमारे पास पागलों की कमी थी क्या जो एक और आ गया अब यह देखना हो कितना दुखी लग रहा है उसको जाने दे ठीक है साथ मैं चालता हूं हाँ जाओ यह मैं देखता हूं टू ए प्लस टू बी होल स्कूर इकुल टू ओर स्कूर प्लस ट्वेल बेबी प्लस नाइन बी स्कूर शेहर की जिन्दगी गाउ की जिन्दगी से अलब होती है रसी बार-बार घिसने से पत्थर पर दरार पड़ जाता है तो इंसान के मेनद भी कभी वेकार नहीं जाती क्या लाया वे इडली लाया क्या तू क्या लाया है गई राईस है मेरा और ठाने का मन कर रहा है तो तुरे पास और कोई रास्ता नहीं बचाए तू जाकर टीचर का लांजबाक्स शोरी कर ले अब बोले लें क्या तु खा क्यों नहीं रहा है तुझसे ही पूछ रहा हूं नहीं चाहिए क्या ले लेते हैं ना कि अरे यार आच्छा में तरी साथ किलने नहीं आसकता था अधर मेरा जनम दिन है इसलिए मुझे चोकले लेनी है और रास भी खरीजिए अच्छा ना एक लेश चॉकलेट खरी ना और वह बहुत महहँगा यार्ट बहुत अज़ा मेरे पापा नहीं खरीदेंगे वह तो सच्टी वाले खरीदेंगे क्यों तुझे से बेकलेश पसंदे क्या नहीं ऐसा कुछ नहीं है बेटा मैं जाओ मैं तुझे भी छोड़ दूगा अरे नहीं नहीं हम लोग बात्चीत करते करते पैदल चले जाएंगे बस अच्छी तरह से चले जाना हां यह तुझी कैसे जानता है इसने कंप्लेंट तो नहीं किया ना कि हमने उसका लांज बॉक्स खालिया अरे नहीं यार मेरे घर था ना जो हमेशा बंद रहता था यह लोग वहीं पर रहने आयें पता है उसके पापा ना मर्च चुके हैं मेरी अरे उससे दोस्त बना आकर हम लोग क्या करेंगे यह ले ले ना यार इसका बड़े है आज मुझे तो यह पागल लगता है इसके माबाप ने भी परिशान होकर इसे छोड़ दिया है लगता है आजपी है आजपी तो ने रे फागल आजब भागल इसे माद करा उन्या इसके यह जिए आजण कर दो कर दो है कर दो कर दो जो प्रदा राख मैं हुआ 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 है भाइसाब अपने पोते को ढूंड रहे हैं वह तो कपका चला गया उसने क्लास के बच्चे को मारा है यह वह उसे सजा दी और स्कूल का बेल बसते ही वह भाग गया किया है सब्सक्राव करो है यो यह है कियों अब बेटे को कि यो पीटाई की उसकी सुनायी नहीं देता क्या मैं तुसे कुछ हूं क्यों मारा साधी सादी आप मेरे पोते को क्यों डाट रहे हूं क्या किया बेटा तुने हां स्कूल में अगर तु बतायगा नहीं तो हमें पता कैसे चलेंगा हरी के मम्मी क्या हो गया स्कूल में मेरे बेटे को पैदा ने इस लड़के ने क्यों मार दिया यह ऐसा बिलकुल नहीं मतलब हम जूट बोल रहें अगर ऐसा लगता है तो इसके चहरे को देखो बड़े की दिन इसने इसकी नहीं है जाओ ना बुलाओ अरे भाया इसके तो माबाप मर चुके हैं तुने इसे क्यों मारा ठीक है अब से तु ऐसे चोटे मुठे जगड़े नहीं करेगा तुझे जो कुछ भी कहना होगा मुझसे आगर कहना हूं ठीक है नहीं चलिए चलते हैं बच्चों के बीच की बात है आपस मैं सुलझा लेंगे चलते हूं बेटा इस को वालों ने कुछ नहीं किया कैसे मैं यह नहीं डाउन कराया था ना बच्चों जो बोलूंगा द्वाराना ओक्त पुराने दिनों में एक गाउ में एक गाओं में दो दोस्त साथ रहते थे उनके बीच बहुत अच्छी दोस्ती थी सुनिये हैं आपके बीच बहुत अच्छी दोस्ती थी अरे हाँ अपना बैग लेकर आओ ठीक है सर अबे क्या यार तू अकेला जाएगा इसकी बोरिंग फ्रैस में तू यह बैठ प्रोबड़ियं थीच दोस्ती थीचित अच्छीडिये। आरारो, आरारो, आरारो आरारो, आरारो, आरारो आरारो, आरारो आरारो, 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 आरारो जो में पिखको पॉब है, तो जो जो सेच्छना करो रासी है, तो जो है कि एक सबस्टाइ पाराता च्राटा पाराता पाराता बारेता पाराता है। कर दो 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 कर दो। कर दो कर दो कर दो पसकति कर दो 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 कि अधिक हैं जाते हैं बेटी बेटी है मां क्या हुआ पापा मुझे कंतिम संस्कार में जाना है बेटी स्कूल तुम अपने भाई के साथ चले जाना शाम को मैं आते वत लेता हूंगा जरुरत हो तो गाड़ी लेकर जाना क्या है मुझे स्कूल रॉप कर दीजिये न क्यों पापा क्या कर रहे हैं पापा को फोन आए था किसी के अंतिम संस्कार में जा रहे हैं वो इतने सुबा सुबा किसके मौत हो गई तो रेड़ी हो जाम चलते हैं मैं तो रेड़ी हूं भाई आउट जाएए ना प्लीज आराम से कोई बेड़ पर सोने भी नहीं देता है हलो अरे मेरा बुढधा कहीं तो बाहर जा रहा है तो हेमा को मुझे स्कूल छोड़ना है बाइक भाहर ही रखना मैं आ रहा हूं उसमें पेट्रो लेकि नहीं चेक करना है एमा आई भाया चलो भाइया भाइया पापा ने बाइक लेकर जाने के लेका है यह यह खटा रहा इस खटा रहा को इस दुनिया में डैडी के अलावा और कोई नहीं चला सकता इस पर जाने से तो अच्छा है कि पैदल चलकर स्कूल जाएंगे चलो आओ कि अपने नाश्ता किया अभी नहीं यह तुप ही जाना मत मैं आकर तुझे डॉप कर दोगा तो है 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 इसकूल जाने वारी लेक्टियों कुछ हिटता कैसा बेशरम है चल निकल कि पाउन था ऐसे बुर रहा था जैसे मुझे मारी देगा मैं उसकी बेहन को पटा नहीं पा रहा है चोड़ना यार उसे था हम बात में देख लेंगे हमारे हांस से बचेगी नहीं वो हुआ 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 है हाँ अलो अरे यार मैं मुद्धू बोल रहा हुआ हां कहा है तु एक तो कालेज के पास दुकान पर आया हूं ठीक है तुमँपर रुखना मैं इश्वरन को छोड़कर फ्रेश होके आजाता हूं ठीक है चल दिया हुआ है एक सिग्रेट देना भाई कर अब अब एक सिग्रेट फेक दे तेरी लवर देख रही है तो क्या हुआ कैसे घूर कर देख रहे थी हो तिर भी तु सिग्रेट फीता ही जा रहा था सारे करना में तू करता है और उपर से जागर के दोष्ट उसको देता है तो कि इन चीजों में तो मज़ा है नहीं तो सिंदिगी में क्या रखाया है चल वो सारी बातें छोड़ें यह तो होता ही रहता है अभी थोड़ी दिर में तेरी लवर का घर आएगा पशन के नहीं करते है यह तो बैदेना आड़ी रखाया कि अब जब मैंक जब में रखाया और यह चाहता है लगता है इसने अपने गर के सामने श्वीड बाश्राश्राश्राव प्रोप्रेकर बनने के लिए कौरपोरेशन वोरों को रिश्वत दिए कि नोन सबस्राइब एक हरी नहीं है नहीं गरड़े का पर और है आभ मज़ें कुछ बात करो है है यह है यहाँ से चलिछ जाओ तो प्रॉब्लमम हो जाएगी घणा पैसे जश्व इस वो क्या है कि तुम्हें उससे प्यारे यही कहना चाहती हो तो उसको जाके बोल दो उसको देखे इतना घबराती क्यों जब वो सामने होता है तो मैं कुछ बोल ही नहीं पाती हूं आप मेरी मदद कीजिए न क्या तो तुम्हारी जगा मैं उससे प्यार करूँ ठीक है तुम जाओ मैं रात में उससे बात कर लूँगा सिर्फ बात करूँगा लेकिन फैसला उसका रहेगा जैसे तुने मुझे रुका वैसे उसको रुकना और देखना कि उससे कैसा लगता है उसने मना किया तो तू उससे परिशान नहीं करेगी ठीक है ना ठीक है चलो जा है यही बागी था इसी कॉलेज में पड़ता है तू नए तो फिर यहां पर क्या कर रहा है है जो तू कर रहा है वही यह भी कर रहा है मुझसे जबान लड़ाएगा चलो ठोर निकलो दुबारा दिखना नहीं ए इधर आना अगर यहां पर आना है ना तो मेरी एक बात माननी पड़ेगी जाके मेरे लिए सिंग दाने की चिक्की और सिग्रेट ले करके आए एक सिग्रेट देना क्या हाले भाई पहले ही कहा होता कि तुम्हें सिग्रेट चाहिए यह नाटा करने की क्या जरूरती तुम लोग मेरे हाथों से एक दिन जरूर मार खाओगे निकलो यहांसे जाओ अब तू भी ना यार जूनियर्स को क्यों परिशान करता लेता है भाई एक सिग्रेट देना कि अरे यार मैं बोर हो रहा ताट तो टाइम पास करने के लिए उनके साथ मजाग किया मैंने तो उनका मजाग उड़ा रहा तो क्या अब या उन्होंने तुझे टाना मारा तो शम्झा भी नहीं कर दो गर जाए जाके पढ़ाई गर ठीक से पढ़ाई हो रही है न तुम मुझसे बात ही मत करो क्या किया है मैंने हर रोज तुम्हें दुकान पर खड़े सिग्रेट पीते देखती हूं सुबह सुबह उठकर अगर काम लूने जाओगे तो तुम्हें कोई काम मिल जाएगा तुम्हें क्या लगता है वो घर पर अगर मेरी बात मानी होती तो अब तक हमारे चार बच्चे होते अभी भी देर नहीं हुई है बोलो रेडियो क्या मैं बेबकुफ हूं तुम्हें समझाती हूं एक लगाउंगी ना मूपर गुस्सा आ गया क्या ठीक है वो सब छोड़ो आज रात को पक्का आना कहां पर मैं मारे मंदिर में पूचा है और मैंने पहली बार मनत मांगी है तो मैं इतना भी आगी ज्यादा चिलाओ मत मैं आ जाओंगा कितने बचे पोँचना है साड़े आठ ने तुम नौबजे आजा ला ठीक है मिलता हूं मैं लेट मत होना फ्लीज अरे मैं आ जाओंगा ना चलो नि होगा उसे फोन करो ना वो बच्चा थोड़ी है यह नहीं चलेगा मैं तुम्हें बताओंगा कि क्या करना है हलो कांडी यह लो जरा बात करो हां दे दो हां तुम निकले की नहीं मैं अभी तुरंट निकल रहा हूं राद होने से पहले पहुंच आना और ठीक से गाड़ी चलाना आप चिंदा मत करो मैं आ जाओंगा ठीक है बात में बात करती हूं है कि अलो आंकिल आजा बेटी कैसे हैं मैं तुम क्लेक हूं लोग्स कारिकुल मर्म घेर है कैसे आ तुम itive अbres तुम कैसी हो मैं ठीक हो नाना जी नाना जी से आश्रवार लेलो बेटा रहने दू बेटी भगवान तुमारा बला करे जहें सारी खुश्या मिले अब तु जाकर जरा हात पाउंद हो कर आजा जा पापा का है ममी मंदिर में पूझा की तयादी कर रहे हैं बेटी गैतरी की अब जल्दी लेके आजाना हाँ ठीक है अब तू कब आया अभी आया ए रुग्जा मैंने मुद्व को ड्रिंक लाने के लिए कहा है एक दो पैक मार के जा इतनी जल्दी अरे गायतरी के एरिया में कोई पूझा है तो उसने हम सबकों वहाँ पर बुलाया है हम जल्दी से गटक के चले जाते हैं मंदिर का तेवार है आज पीना जरूरी है क्या कल भी तो पी सकते हैं तू भी ना अरे हमने कोई वरत रखाए क्या हम तो कोने में खड़े रहकर पूरा शो देखेंगे वह हमारे न कि कहां से लाया वे तू यह सब अन्बू की दुकान से अन्बू की दुकान से मुझे एक बात याद आई वह कांसलर का बेटा वहां पर खड़ा आने जाने वाली लड़कियों को बहुत बूरी तरह से छेड़ता रहता है किसी दिन उसका सर फोड़ना पड़ेगा तभी जा को लगाऊंगा क्या यार तुई तो बोला जल्दी जल्दी पीना है इसलिए खोलने को बोला सच्चे हिदे से प्राच्णा कीजिए कि है भगवान आप हमें शक्ति दे हमारे कश्टों को दूर करें हमारी जिंदगी में जो भी परिशानिया है उन सब से हमें बुट्टी मिले ठीक है क्या डिसिजिन लिया तुने किस बारे में वहय वो लड़की जो रोज बाहर आकर तुझे बड़े प्यार से देखती है उसके बारे में फैसला है लिया कि नहीं उसमें हम क्या कर सकते हैं वो सिप मज़े ले रहे है भाई आपर इट कर वह मजाग नहीं कर रही है सु उसे क्या चाहिए तू उसे हाँ या ना का जबाब दे दे उसने मुझसे यही बात की वो खुश है तू नहीं चाहता क्या मेरे प्यार में पड़े तो पता है नहीं क्या होगा तू सब कुछ जानता है फिर भी ऐसा क्यों चाहता है तू कहना क्या चाहता है समझा नहीं क्या ज बहुत बड़ी जिन्दगी जीनी है और अगर मैं मर भी जाओ ना तो तुझे भी मेरे साथ मरना होगा तेरे पास और कोई रास्ता भी नहीं बचने वाला तू इससे भाग नहीं सकता दोस्त कल सुभा वो लड़की तुझसे बात करेगी तू अगर उसे पसंद करता है तो उसे हां बोल दे बाकी का आम लोग देख लेंगे ज्यादा सोचने का नहीं चल्वे मेरे लिए पैक बना फटा फटा हाँ चल्वेन लाइन ऐस्ता क्या शाल अच जाल आज़ो नहीं चल्वेन... हु lira रिए हुदा बना झाल । में आचो कारे हुदा ! प्रेख कर दो अरे क्या ही राजा यहीं हो गई जालो चलो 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 हो गया हो चलो साइड़ो चलो हमने अपना काम कर दिया हम नाचने आये नाचा हुआ है कि अब्सक्राइब वह अब्सक्राइब करिक्ति यह था यह था इसका जो रहे हो दिखना जो रहे है जगा देना है वाल, शाल, चाल वाल कि अरे रुको है वह तुझे रुखने के लिए बोल रहा है तू सिफ चुप-चुप चलती रहे बागी मैं लिख लोगी मैं आवास दे रहा हूं रुखने ही सकती क्या परेशानी है तुम्हारी कौन हो तुम क्या चाहिए कौन हूं ऐसा बरताव क्यों कर रही हो कल रात के बाद मैं तुम्हारा नाम भूल चुकी हूं चुप-चप यहां से चले चाहूं तुम कहना क्या चाहती हो अरे तुम गार्डन के सारे फूल मुझसे मांग लो मेरी जान और अगर चाहो न तो खिड़की की सारी ग्रिल मांग लो या नारियल के पेड़के पत्ते मां देख यार रात में हम लोग पीकर थोड़ा नाच रहे थे तो यार इसमें हम लोगों की क्या गलती है यार एक बात बता आदमी पीएगा तो नाचेगा भी ना अब जिसको हम पी रहे हैं तो हमें उसको भी तो पूरा सम्मान देना ही पड़ेगा यह बात जाके उस लड़क मादम यह एक मिनिटे रुगिए टाइम क्या हुआ है पांच बज रहे हैं पांच बज रहे हैं बता दिया ना अब खड़ी के हो जाओ यहां से जाओ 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 चलती हूं ठीक है कल मिलते हैं एक बार कह दिया तो समझ में नहीं आता निकल यह से तुम खुद को क्या कोई बहुत बड़ा आदमी समझते हो तुमने मैम से ऐसे बात कियो कि मैं तो सिर्फ टाइम पूछ रहा था पूछना इतना ज़रूरी था क्या तुम सिर्फ मुझ पर ही अपना गुसा उतार सकती हो जब तुमने अपनी मैडम को देखा था तो डर के मारे थीक है मैंने माफ कर दिया मेरा भी तो तुम्हारे सिवा और कोई नहीं है अभी ते काया नहीं अब तक तो नहीं कि अग्या आग्या आग्या एए पहले मेरी बात सुन चूबी बात है उसे क्लियरली बता देना हिश की चाना मत च्के रा ठीक है आप जाती हूं एक आल थे बैस थांक्स मुझे तमसे कुछ बात करनी है घर जाओ हमें किसी ने देख लिया तो कोई बात नहीं तुम जैसा समझ रही हो मैं वैसा नहीं हूं मैं जानती हूं ना तो मैं बेवकुफ हूं और ना ही मैं टाइम पास कर रही हूं क्या चाहिए तुम्हें इतनी गुस्य से बात मत करो मैं तुमसे शादी करना चाहती हूं तुम्हारे साथ रहना चाहती हूं बस इतना ही तुम्हारा जवाब हाँ है या ना है वो तो बता दो मैं पसंद नहीं हो तो चली जाओंगी और तुम्हारा कभी डिस्टाप नहीं करूंगी कि पसंदो कि अधाना क्या हुआ कभसे पूछ रही हूं कुछ तो बता क्या हुआ उसने मना कर दिया क्या तुप रोक्यू रही है क्या क्या उसने उसने हां कह दिया तो फिर तुरो क्यों रही है पता नहीं पागल यह पापा आ गए ठीक है मैं अंदर जाती हूं यह क्या है बापा हमारी सुशी आंटी का कोई रिष्टेदार है जो हमारी रेवती से रिष्टा जोड़ना चाहता है यह लड़के की फोटो है तो आपने उनसे क्या कहा अभी मै काम मैं वस Yeah दो टो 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 गैंप अ collecting axi अजेक्ट अक्रीश डेलेदावती पार्ट के टीमें यह को कुछ гор्य समिप Rob I ame लेकिन वह इंग्लिश में बोल के रहा था उसे लगता है कि तो सबसे बड़ा पागल है क्या रुखो चले हिंदी में आ बोल के दिखा वाट मेट नहीं आ आ आ इई इई बोल के दिखा सॉरी यू प्लीज करी ओन तुम पागल हो गयो क्या उसे हिंदी कैसे समझ में आएगी फ कि बोलो ना कहां पर हां ठीक है आता हूं कौन था अरे बो लड़की हां क्या बोल रही है उसको मुझसे कुछ बात करें आगे दुकान पर इंतजार कर रहे हैं सही है सब कुछ सही जा रहा है कुछ नहीं कुछ नहीं पापा मीटिंग के लिए तिर्ची गए हुए है और उन्हें लोटने में रात हो जाएगी तो तो मुझे कहीं बाहर ले जाओगे देखो यह अच्छी बात नहीं है तू इस पर लाइन मारने से चाहिए घर पर ही रहती मेरे लिए प्लीज प्लीज मेरे लिए तुमसे कुछ मांगा है क्या बस एक ही बार ना प्लीज ठीक है चलो अरे वहाँ मैं तो तुम्हें कम समझता था जब तक सफलता नाम मिले कोशिच करते रहो बहुत सही जा रहे हो तुम जाकर भाया को घर चोड़ कर आजा मैं यहीं तुम्हारी महरबानी नहीं चाहिए मैं चला जाओंगा तुम लोग एंजोई करो मैं तुम्हें छोड़ देता हूं ना तुम्हारी है ना तो अपने नाम के बचा तुमने हरी का नाम क्यों लिखा इस पर देखो नाम उसका हो या फिर मेरा बात एक ही है उसकी इच्छा थी इसलिए मैंने खरीद ली मुझे भाई की क्या ज़़रत थी नहां ठीक है समझ गई अच्छा हारी भाईया की ये तरह मेरी भी दो इच्छाएं है तुम पूरी करोगे क्या है पहली ये कि तुम दारी निकाल कर क्लीन शेव हो जाओ ये भी कोई इच्छा है क्या ये मैं नहीं कर सकता ठीक है कोई बात नहीं दारी में भी ठीक ही लगते हो लेकिन मेरी जो दूसरी इच्छा है वो तुम्हें पक्का पूरी करनी होगे वो क्या है आज के बाद तुम दारू नहीं पियोगे मैं जो पूरी नहीं कर सकता वैसी अगर तुम ठान लो तो आज के बाद तुम नहीं पियोगे चलो मेरी करसम खाओ जो रास्ते में कुछ खाएंगे क्या मुझे भूख लगी है अगर उसे नहीं पिना तो छोड़ा ये ले चल मेरी लिक बना रुकना यार वो गाया पहु रहाए क्या नहीं चाहिए लेकिन क्यों उस लड़की ने अपने सर पर हाथ रखकर मुझे कसम दिलाई है कि आज के बाते मैं कभी नहीं पूँगा ज्यादा दिखावा मत कर, मैं भी इतने सालों से प्यार में हूँ, लेकिन तेरे जैसे नहीं, अरे छोड़ ना उसको, उसके बदले मैं पीता हूँ ना तेरे साथ, तेरे पास और कोई चारा है क्या, और तुझे कौन सी लड़ की पटने वाली है, कोई अपनी बेटे भी तु अच्छा ये बता, मुझे यहां की लेकर आए हो, बस ऐसी, आज कल जो प्यार करते हैं, वो कुछ ज्यादा ओवर करते हैं, कौन है वो, हम तो वेस्ट, किसके बार में बात कर रहे हो, अपना इश्वरन, जब से मैं उसे जानता हूँ, आज तक उसने अपने काम से गभी और दिया, अरे उस बात को तो छोड़ो, रात में हम जब पीने के लिए बैठे थे, तो उसको हमने पीने के लिए पूछा, तो वो नहीं पिया, बोला लड़की ने कसम दी है, मैंने भी कितनी बार कहा है कि पियो मत, पर तो मानते ही नहीं, तुम्हारे जित के सामने कोई भूल जाना, तुम्हारे साथ समय गुजारने आया था, इस वक्ति यह सब जरूरी है क्या, हलो, हाँ भूल, एसा है गया, अभी तो मैं बाहर आ गया हूँ, तो एक काम कर तो निकल, और पैदल चलते हुए जाना, और घर पहुंचने के बाद फोन करना, कौन है, हे मा, अपना ही एरिया है न, वो एक छोटी बच्ची है, उससे कैसे छोड़ सकते हो, क्यों, तुम्हारे मा, पापा ने तुम्हें छोड़ा है न, सौरी, सौरी, तुम लड़की हो कहा, तुम तो एक गुंडी हो, देखो, मेरा दिमाग मंद खराब करो, चुप-चप-चलो, अब है है मा स्कूल से अखले घर जा रही है और चलते हुए जा रही है अगर वो तुझे नजर आए तो उसे ले जा न, क्या नातक कर रही है है एए अब थाया बॉट जो है अब भाई अब बुस्ट म दुक्रान के सामने आपके महाँए की फिटाई और ही है कि दूब कर दो दो तूम्हें पता है किसको अपया यह तुम्हें पता है किसको सब्सक्राइब हलो दीदी, ए किदर है तू, बांजे के एक लड़के ने पिटाई कर दी है, क्या बोल रहा है, यह सच है दीदी, अपने यह यह में आकर हाथ उठाए इसने, अभी इसके लिए तू कुछ करना पड़ेगा दीदी, ए अभी इलेक्शन का टाइम है, हाथ पर चोड़कर किती मेर की कुरसी हासिल की है, तीन, चार करोड रुपए खर्च हो गए है मेरे, इस वक्त अगर तुम लोगों ने कोई भी कड़बड की ना, तो सब कुछ खतम हो जाएगा, यह तुम क्या कही रही हो दीदी, मैं इसे ऐसे नहीं छोड़ सकता, वरना हमसे शाहर में कोई नहीं छोड़ रहा हूं, लेकिन कभी ने कभी मेरे हत्ते जरूर चड़ोगे, तब देखूंगा तुम्हें, ए भांजे, उट, चल, चिंता मत कर भांजे, मैं इन लोगों को देखूंगा, तो अभी घर चल, तुम क्यों इस बारे में इतना सोच रहे हो, भूल जाओ ना, लड़क होता तो पता नहीं क्या होता, उसके माँ काउंसलर है, तो कुछ भी करेगा क्या, कुछ बुरा तो नहीं हुआ ना, तो जाने दो, प्लीज, अच्छा, तुम से कुछ कहना चाहती थी, कहूं ना, क्या, कल मेरा जनम दिन है, इस बार में तुम्हारे साथ मंदर जाना जाती ह मैंने मननत बांगी थी, मेरे साथ चलोगे ना, अच्छा, कल या पर्सो हम सब लोग गाउं जाने वाले हैं, चार दिन में वापस आ जाएंगे, गाउं क्यों, ऐसे ही, मा के गुजरने के बाद कभी गई नहीं, तो पापाने का हाग चलते हैं, अच्छा, अब मैं चलती हू हो हाँ, पापा च्छा लोगरे सहा हाँ, ना, अच्छा कछा हाँ, पक्छा ना, पताथ ज्रारे आरारे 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 चलो, चलते हैं अरे रुग्जा, अरे रुग्जा मुझा पसार मुना तो भी मजे लगातो मेरे माथे पर लगातो लगाओ ना अरे लो करो रो को वह रो क्या हुआ कपड़े चेंज किये बिना ही ऐसे खड़ा है अब तुझ से कह रहा हूं क्या हुआ मंदिर से आते समय उसके पापा ने हमें साथ में देख लिया था वो उनके साथ गारी पर चली गए थी उसके बाद क्या हुआ कुछ पता नहीं अबे क्या बोल रहा है तुझ और यह सब हुआ कब हेलोओ हलो मैं बोल रही हूं पापा ने कुछ नहीं कहा उस बारे में बात ही नहीं कि करल सुबह हम लोग गाउं जा रहे हैं यहीं बताने के लिए फोन किया था मेरे गाउं से लौटने के बाद तुम अपने घरवालों को लेकर मेरे घर आना कौन है क्या हुआ अरे वही थी वैसे घर पर तो कुछ नहीं हुआ कल सुबह वो अपने गाउं जा रहे हैं लोटने के बाद घरवालों को रिष्टे के लिए लेकर आने के लिए बस इतनी सी बात है चल कोई बात नहीं देख लेंगे किस रिष्टदार को लेकर जाओंगा मैं वहां अरे चोड़ना हम बुढ़ों को लेकर चले जाएंगे यार मेरा उनसे नहीं जमता है तू तो जानता है यह ना इहीं क्या हुआ यार तू रुख जा बात में बताता हूं देख जो होगा वो सबेरे देख लेंगे और अगर उस क्या हुआ आज काम पर नहीं गया एक मिनिट आप से बात करनी है मुझे अब क्या जरूरत है उसे मुझे कुछ नहीं चाहिए देखिए इश्वर को एक लड़की बहुत पसंद करती है और इश्वर भी उससे प्यार करता है उस लड़की ने कहा है कि अपने घरवानों को ल कि ऐसा है तो तूने मुझे क्यों नहीं बताया यह तेरा वकील है क्या है आप मेरे लिए जाएंगे या नहीं समझ में नहीं आ रहा था इसलिए अरे मैं नहीं आओंगा तो और कौन आएगा तू भी मेरा बेटा ही तो है जब जाना होगा बता देना यार तो अपने पापा से जसे बात करता है ना उनका चैरा देखकर तो मुझे बहुत घबराहट हो रही थी अब है उनसे डील करनी पड़ती है अगर उनके सामने हम जाकर डर के बात करेंगे ना तो हमें सुधारने के नाम पर पूरा दो घंटा कथा पुरान सुनाते रहें टेक्व इसको क्या कमी है यह तो दूला बनने वाला कब रिश्टा पका किया मुझे तु समझ कर कहना थीक है जाओ जाओ सब पता है मुझे ढूरे कुछ नहीं पता है और यह मुझे अची तरह से पता है समझ गयना बहुत ज्यादा हो रहा है यह चलो जाओ बहुत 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 जाना तेरे बारे में यह सब कुछ जानती है करें कहां गया यह अभी तक आया रहा होगा अगर करें स्मार्ट लग रहे हो भाया आप इंसान के जैसा लग रहा है जरा इसे भी समझा क्या यह गंदा काम करके आया है तो लड़की बहुत दिनों से कह रहे थी इसलिए लगता है धीरे धीरे उसका गुलाम बन जाएगा तू ठीक है ठीक है चलो यहां से कि पहले मंदिर चलो तर्शन करके वहां से चाहिए चल गाड़ी निकल भाई वी बाज बाज यहीं पर घड़ी गड़ी गरेत कर सकते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अरे यार तॉरकल फोन भी नहीं भी फॉन भी नहीं गाइतरी अब तक तु सोई नहीं बेटा क्या हो जा अच्छा जा के सोजा हां ठीक है मां कि एए एए रहने दे कोई फैदा नहीं है कि यह बता वो दोनों कहां गए कि वो तो अपना काम करा था ना तुम उसकी जिन्देगे में क्यों आई रुक्यार तेरी वज़ा से बतनामी हो रही है तुम्हारे क्या बतनामी हो रही है कहां पर चल्दी से यहां इज़त से बात करूं तू बीच में मता मैं तो मुह तोड़ दूगा तेरा तुम्हारे इज़त की तो ऐसी की तैसी पूछ रहा हूं जवाब दे तुने खुद को बताना रिच्टे की बात करने आ जाओ तो फि पर पताना रही होते हैं कहां नहीं हो ना चाहिए यहां से यहां नहीं चाहिए तो एक तो इसे यहां पर चाहिए यहां से तुम अंगर जो चल्द हुआ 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 है कुछ तो बात कर यार अरे तुछ से बोल रहा हूं अपने दुख को अंदर में छिपा कुछ तो बोल भाई तू अगर ऐसी पीता रहेगा तो कुछ बदलने होला नहीं है जो कह रहा हूं वो सुनाई दे रहा है ना तुझे अबे तुझसे बोल रहा हूं मैं क्या कर रहा है दिल के भडास को आसूं से निकाल दे तभी दिल हलका होगा तेरा नहीं निकलेगा आसू नहीं निकलेगा माबाप मरे थे तब तो आसू निकले नहीं इसके जाने से आसू निकलेंगे क्या आसू नहीं निकलेंगे तू क्या मुझे जानवर है हाँ हूँ जानवर मुझे कोई फार्ट नहीं पड़ता हुए हुए क्या कर रहा हुए वो आगी तुम्हारा फोन कहा है कब से ट्राय कर रही हूं पोन करके बता नहीं सकते कि क्या चल रहा है सब कुछ खत्म हो गया उसने इसको धोगा दे दिया उदर गए थे तो वो किसी और के साथ खुश थी तुम्हें पी हुए ना अरे वो छोड़ो तो फिर मेरी कासम खा कर कहो वो एक अच्छा इंसान है उसके साथ ऐसा क्यों होता है ओ मेरे साथ कुछ भी हो चाहिए तुम्हें परवाह नहीं है ना अरे तुम्हें कुछ नहीं आज के बाद अपनी शाकल मर्दी खाना है चोड़ो मुझे मुझे तमसे बात नहीं करने अरे जाओ जाओ को दिनों के बाद तो वैसे भी धोका देगी तो अभी दे देना चली जाए यहां से सारी लड़के एक जिसी होती है जाओ यहां से तुम लोगों को टाइम पास करन है और मार के जाओ नहीं है तो नहीं है तो क्या हम जी नहीं सकते है तो फिकर मत कर मैं हूँ मैं सब देख लूंगा हमें किसी की जुरूत नहीं है कर दूंगा हमें झाल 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 हेलो क्या हुआ कब कहां पर हुआ अपनी तरफ कोई नुक्सान तो नहीं वा ना चोट लगी है क्या सुनिये जी कौन है ठीक है तुम फन रखो मैं आता हूं अभी किसे चोट लग रही है बताइए ना अपने रवी का हाथ किसी ने काट दिया है क्या क्या है तुम लोगों ने चिंता की कोई बात नहीं इंस्पेक्टर अपना आदमी है उसको पुलिस श्रशन नहीं जाने दिया सीदा हॉस्पिटर लेकर आया अभी कहां है अंदर यह सब करने की क्या दरती क्या करूं मैं काम करने की ताकत नहीं और हर जगह पर वो अपना नाम कराई तो फिर तो यह करेग अगर कई वो मर्मर आ गया तो तु क्या करेगा धन दौला चलिजह परवान नहीं है लेकिन इस्ज bद्ध करने था मैं तर मिला सिर्व हाथ ही तू बताना इसे चुक्रेने के लिए बोल वकिल से बात की तुने कल सुबह इनके बदले कोई और सरेंडर करेगा अभी इसका यहां रहना ठीक नहीं है समस्या बढ़ती ही जाएगी मैं इसे मदुरे लेकर जाता हूं तू यहां सब सम्हाल लेना ठीक है डॉक् क्यों ब्रें शमचान की तरह खाली क्यों है कि अर्य बाई सुनो हुआ को कोई दिखा नहीं दे रहा क्या बात है कॉलेज की छुट्टी और इस बात की चुट्टी आज तो कोई हॉलीडे भी नहीं साम आ रहा न बच्चों को पढ़ने के लिए दस दीन के चुट्टी दी वो सब रहने दो, तुम को नो, तुम्हेरे को नहीं जानता, डॉन हो डॉन, अरे भाई, ये बोल रहे हैं कि छुट्टी है, दस दिन की छुट्टी मिली है, ठीक अबेच्जा क्या यार, घर भी बंद है, कुछ समझ में यह नहीं आ रहा है, लगता है कहीं बाहर गया होंगे, कुमार को फोन लगा, लेकिन क्यूं यार, अबे तु लगा ना, अगर इनके घर पर कोई देखे तो मुझे फोन करने को बोल, ठीक है, कुमार है, हलो, अच्छा आ गए क्या, थैंक यू सो मच यार, तु जरा पूछ के बताना मुझे, पिछली बाएर भी कहा था उसे, लेकिन धंक से पाखेंगे, तुम सब ने वोट दिलवा कर मुझे जिता दिया, पोस्टर्स वगरें चिपका कर तो धमाल ही मचा दिया, मैं भी आप लोगों की हर तरह से मदद करूँ, ये मेरा भाई मारी है, अगर कोई भी मदद चाहिए हो, तो इस से मिल लेना, ठीक है, मेरा नाम बदनाम नहीं होना चाहिए, ये जिम्मेदारी तुम लोगों की है, ये मारी क्या मामला है, जाकर देख, मैं ये सब नहीं करूँगा, किसी और को भेज के करवा लो, ऐसा क्यों बोल रहा है तू, क्या हो गया तुझे, अभी बताना ज़रूरी है, तुम लोग जाओ, मैं सब देख, क्या वह तुझे, क्या प्रब्लम है तेरी, उस दिन आपने कहा कि इलेक्शन चल रहा है, इसलिए हम लोग चुप बैठ गए, मेरे ही सामने मेरे भानजे को मारा, और हम लोग कुछ नहीं कर पाए, सब लोग वहाँ पर हंस रहे थे, तुम्हारी वज़य से मैं चुप बैठा, पूछने प्रब्लम क्या है, तो तु करना क्या चाहता है, मेरे भानजे को मारने वाले को पहले मैं मारूंगा, उसके बाद तुम जो कहोगी करूंगा अभी अभी मुझे एक उर्सी मिली है अगर इस वक्त कोई भी गड़बड़की न तो जवाब देना मुश्किल हो जाएगा तुम अपने गुस्टे पर काबू रख ए बांजे सुन बांजे दर्मजा खोल अगरे ठीक है काम अच्छा चल रहा है यहां पर यह लेपी इतना टेंशन में क्यों है हम लोग है न समहाल लेंगे यार अरे वाँ बेटे की शादी पक्की हो गई हाँ बाई शादी पक्की हो गई है लड़की के बाप काई पहुंता है लड़की वाले कल घर आ रहें मुझे भी घर जाना है जाओ जाओ जादी में तुभी आएगा ना अरे हो अंकल इतना चिला क्यों रहे हो उदर जाके बात करो ना तू को नोता है हम लोग उससे इस तरह बात करने वाला अभी तू चाहता है कि नहीं देखता हूं सुनिए मा अगड़ा होता था एक ही दिन नाराज होती थी फिर खुद आकर बात करती थी कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि टेंशन मतले बस एक दिन की तो बात है जैसे ही कल कॉल जाएगा ना तू जाकि उससे बात कर लेना मामला सेट हो जाएगा अब कूल हो जाए यार ही यह लो पैसे मा मैं जा रहे हूं कुछ खा कर तो जा अ ेर हो रही है मैं बाहर खालूंगी अठी अब बीटा है घर से खाली पेट नहीं नीकलते थोड़ा सा पर कुछ खा लो बेटा थोड़ा सा खाकर जा बेटा रावी तुझे छोड़ देगा फिक्र मत कर लेट नहीं तुम नहीं खाओगी तो तुम्हारी मा भी भूकी रह जाएगी तुखा ले मैं तुझे बाद में गाड़ी में छोड़ दूँगा हाँ बोलो अरे वो अभी तक नहीं आई आ जाएगी यार अब ये तो वो रवी है लेकिन ये इसको क्यों छोड़ने आया है समझ में नहीं आ रहा है एक्जाम ठीक से देना मैं तुझे बाद में लेने आ जाऊँगा जरुआत नहीं है मैं खुद आ जाऊँगी मैं फ्री हूं मैं तुझे लेने आ जाऊँगा अभी तो एक्जाम देने जा अच्छा ठीक है हाँ चल्में निकल्दीम। बाई यह औरत कैसे जित गई यार दोस्त जरा समल कर रहे ना इसके बेटे पर तुमने हाथ उठाया इस बात की दुश्मनी निकालेगी यह क्या यार उस बात को तो कितना समय बीच चुगा है ए तु समझ क्या रहा है इलेक्शन था इसलिए वो लोग चुप चाप बैड़ गए फिर भी चोकरन रहना हमारा काम है बोल पांडी बाई पापा अचानक बेहो शोकर गित गए हैं या बोल रहा है तू क्या वा पता नहीं डॉक्टर कह रहा है यहां इलाज नहीं हो सकता हाट की बीमारी है इन्हें बड़े अस्पताल में लेकर जाना होगा भी कहा है तू मैं एंबुलेंस में हूँ और हाईव जी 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 आगी घृटर घजार की अधर चानक बेहो शोकर गिर गे हैं और हूँ जी जागी आपकी तबियत कैसी है अब अभी ठीक हो बैठी डॉक्टर ने क्या बोला है उसने बठाय कि एक महने के इंदर ऑपरेशन करेंगे तो सब ठीक हो जागा डरने की बात नहीं है त मैं मैं कुछ नहीं करवाऊंगा। अपरेशन हो जाने के बाद ही यह सब कुछ हो आप सोचकर परेशान मत हुई। यह ठीक नहीं दिखने का बहुत मन कर रहा है। अगर कर लेते हैं उसके बाद जो भी शुमहुरत मिलेगा उसमें शादी करवा देखें फिर तुम लोग जैसा चाहते हो वैसा करने के लिए तयार हूँ क्यों क्या हूँ आजी यह सब तो हमने पहले से तय किया हो था ना सब कुछ ठीक है बाओ जी लेकिन एक दिन में सब को कैसे बुला पाएंगे सब को बुलाने की क्या जरूरत है सिर्फ अपने करीबी रिष्टतारों को बुला कर घर में सगाई करवा देते बस काफी है यह शा लेकिन जम मैं देख लूँगा ठीक है पिता जी गायत्री अभी घर आती ही होगी चापी मेरे पास है तो मैं चलती हूँ हां ठीक है तुम यह मैं देखता हूँ अ बस यह बढ़ा अ ऐसे घर बंद करके कहां चले गए थे आप लोग कितनी देर से बाहर कड़ी हूँ मैं हॉस्पिटल गई थी बेटा क्या हॉस्पिटल गई थी क्यों मा अंदर चल बताती हूँ आप हॉस्पिटल क्यों गए थी बताईए ना तेरे नाना जी को हाट में ब्लॉकेज है वो यह था ना लेकिन नाना जी चाहते हैं कि पांडी के साथ तुम्हारी शादी हो जाय। उसके बाद उक्रिशन करवाएंगे किसी की बार सुननने के लिए तैयार ही नहीं है वह तुरण तेरिय और पांडी की सगाई कर awanी होगी और फिर अग्ले महिने जल्दी से शादी हाँ भाईजा कल ही तो ये बात पक्किन हुए आप बड़े भाईया को बता दीजिए और सुबह चल्दी आ जाना हाँ ठीक है अब मैं रखती हुआ अचानक ही सब कुछ तेह हो गया इसलिए मिलकर नहीं बता पाई अच्छा कमला रखती हूं मा हां प्रिया को ये बुग दे कर आती हूं कल तुम्हारी सगाई है और आज इतनी रात को बाहर जा रही हूं नहीं मा कल एक्जामस है उससे भी तो इस किताब से बढ़ाई करने जो होंगी ठीक है जल्दी आ जाना थीक है माँ ॐ हूँ ऑय है पिता जी कैसे हैं खान खान खाये उन है रहर आपि ठीक है गैत्री घावित रैंटबरां अपनी फ्रेंड प्रिया के घर गई है और कल बनका इसलिए जाकर उससे बुग भी दे देग injection और कल सगाई के लिए नियोता भी देगी ठीक है बहुत भूख लगिए ज़रा खाना खिला दो अभी लेकर आती हूँ किया है यारी मुझे इसे तड़पा रही है उसके बिना में जी नहीं सकता ये बात उसको पता है फिर भी वो क्यों मुझे परिशान कर रही है एक थोड़ी सी पीले सब कुछ ठीक हो जाएगा इसकी वज़े से ये सारी नौबत आई है और दर्द को भूलाने के लिए भी इसी को पीना पट रहा है तुम से गुसार पादल हो दिया है तरह दिवाग कराब हो गया यार मैं कसम खाई तुम्हें एसे कभी चूनुगा भी क्यों कहा है मुझसे बात किया बिना तुम दस दिन जिनदा रह सकती हो सुसनानी की वज़े से मैं क्या कर रहे हो मुझे खुद भी समझ नहीं और मेरी साथ क्या हो रहा है यह भी नहीं पता पता है घरवालों मेरी और पांडी की सगाई थे करती है यह तुम क्या कह रही हो कर दो चलने के लिए तुम्हारे साथ चलने के लिए तैयार मैं मर जाओंगी क्या करो कुछ समझ में नहीं आ रहा है कल तु जाएगी ना एक्जाम देने तु चाहूंगी अभी तु घर जब बागी हम देख लेंगी तुम्हें डरने की जुरूत नहीं है मैं सब देख लूँगा अभी क्या करेंगी हम है इसे डॉक्टर के पास ले जाकर इसके हाथ का इलाज करें इसको छोड़ यार मैं जो बोलड़ां वो सुनना मैं मुर्गदन समर से बात करके आता हूं कि क्या करना है यह तु मेरे साथ चल पहले हाथ का इलाज करवा दें तु अभी जाकर के मुर्गन से बात कर ले अगर कुछ खरीदना होगा तो लेकर के मंदिर में आ जाना है अहां ठीक है असुन जरा समल कर एए ऐसे कुमर से भी बात कर ले ना उसको यह आने के लिए मत बोलना उधर ही रहने को बोलना और बात को आराम से बताना और कोई प्रॉब्लम हो तो मेरे नंबर पर कॉल करने को भूना है हलो सुन कुमार अरे मैं मुद्टू बोल रहा हूं यार अरे सहाब गाड़ी साइड में लीजिए लेता हूं लेता हूं लेता हूं लेता हूं ऩरफन सताक्त प्रॉस्पि को येल barrel लेता हूं येलर अफश्फि प्रॉस्पर मुबारक हो दो आरे क्या मुबारक हो यहां मैं बहुत परिशान हूं पता नहीं क्या होने वाला है दोस्त हम लोग है ना तुम की इतना परिशान हो रहे हो जो भी होगा हम देख लेंगे पहले तुम दोना मंदर के आफिस में जाओ और ड्रेस चैंज करें करी में तो में об van कि मकुपा रहे हो कि मार खुप्स रहत वरत ना मदीस है कि में हरी मैथन राशीत रिव손 नक्षत्र स्वात्री उत्रा नक्षित्रू क्यार उत्रा नक्क्षित्रू झाल यहां से मुर्गन के घर जाते हैं बाकी बाते हैं वही करेंगे ठीक है कि रिया का इतरी कहा है वह तो आज एक्जाम देने भी नहीं आई क्या हुआ असको क्या बोल रही है तुम मेटी मैंने खुच सुवे उसे यहीं छोड़ा था तुमने शाद ठीक से देखा नहीं होगा तेरे आगे वाले डेस्क पर ही बैठती है मुझे कैसे पता नहीं होगा वाई सब्सक्राइब कर दो लड़की को मैंने आप चोड़ था ना आपके जाने के बाद दो लड़के यह लीजिए चोड़ बोलो भाई गैतरी कॉलेज में नहीं है और वाज एक्जाम देने भी नहीं आई ऐसा कहने है वाच्पन से पूछा तो कह रहा है कि दो लड़के आगे उसे बाइक पे लेगे थे कुछ तो गर्वन लगरी मुझे तू रुक मैं वहीं आ रहा हूँ रहा है तुम अंदर जाओ वह सारे शान्त हो नहीं तुम पागल हो गए हो यहां रहा है वह किसके साथ गई है जब तक पता नहीं चलता है चैन से नहीं बाटे वाला अगर ऐसा कुछ हुआ होगा तो भी क्या हुआ है अपनी बच्ची की खुशी सबसे जादा जरूरी है अरे आपने कुछ ऐसा वैसा क्या दो मैं बूल जाओ आप मेरे भाई हैं सब अंदर जाओ जाओ अंदर कि तक मैं गायत्री को ढूंद कर नहीं लाता कोई इस घर से बाहर नहीं जाए जाओ धी जाओ परिशान मतों कल तीस नमबर वार्ट के कांसलर को कहो कि मुझसे आकर मिलें ठीक है साहब ने खाना खा लिया नहीं खा रहे हैं क्या हुआ तुन्हें अब तक खाना नहीं खाया मैं तुसे पूछ रही हूँ खाना क्यों नहीं खाया अब तक जाओ यहां से मुझे नहीं खाना है मा से कोई ऐसे बात करता है क्या तुम मेरी मा हो क्या तुम्हारे लिए मेर पद और पैसा ही जरूरी है न मैं नहीं हूँ न मुझे कुछ हो जाएगा तो तुम्हें क्या फर्क पड़ेगा अब अचानक प्यार क्यों जता रही हो ऐसा मत बोल बेटा त कि इसने मेरे बेटे पर हाथ उठाया उस आदमी को रात और रात कदम करवा दे बस तुमने कह दिया ना मामा मैं भी आता हूं क्या बात कर रहा है तुई इस आलत में कहां जाएगा तेरा मामा जिन्दा है मैं उसे नहीं छोड़ने वाला इन्सपेक्टर को बता देना वो सब म ढख़िये जिसे पाह़ टूट गया हो में अपनी मा पांड़ी के बारे में सोच रही मैं यू मेरी वहां कि बुलाता था अकबिया यानटी नहीं कहता था बेरी नाना की भी इच्छा थी और और यो सब छी होगी एक-दॉड़कों दिक कर दीक होती अ फिर सब ठीक हो जाता तु पहले रुग्जा तुझे यहां सुलाने के लिए मैं इसे शादी करके लाया हूं आज हमारी फर्स नाइट है तु निकल चल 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 यार तुम्हें सूँगा कहां पर अबे रोड पे जाके सो जा अच्छा ठीक है तू समाल ले हम सब समर के घर जाकर सोते हैं चलो हुम है कि जलो या अब लुग सुभाइगे तेक है कि टेंचन अब लो आराम से आना है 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 इस दया है है अए है है हुआ है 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 अइस्ट यह है जिसने अपने एरिया में मेरे भांजे पर हाथ लगाए उसे रातो रात खत्म करना है अपने अपने हाथियार लेकर जल्दी से पुल के पास आजाओ करत omega-ग लेकर लेकर ऑपने हाथ लेकर लेकर करेपने हत्थी अपने हाथिया यकली एक इंफने लेकर वर्हा हॉण हेलो क्या बोल रहा है तू कभी हाँ बोल यह क्या बोल रहा है तू कि उसको उधर जाने के लिए किस ने बोला कि अधर जाने के लिए किस ने बोला कि अधर रूम अधर रहा है आगे आगो, जाओ, असना पिछा करो, जदी जाओ, जाओ, छोड़ना पां तुसे, जदी प्रा लगे जाओ, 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 प्रूब में प्रूश सेटेंड़ को दिया है! भूल दो से उडम नेंट.. ररेंट प्रूश करे को देंटें.. तो एंटेंगे प्रूश से प्रूश को कि एंटर रसे बर्साइर लेज़ का अग! झाल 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 हुआ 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 है παूरा Υπότιτλοι AUTHORWAVE बहillar क्को리 कि ग्लीस एभ गह тебе नगर कोुते ही जुकती हुँ आ गहत्री आ दूल asta गएतुरी ए लग्री एड़को अब यहां क्यों आई है तू चल दिकल यहां से चली जा अब यहां पर तेरी किसी को कोई से फ़रत हीं है चल जा जायां यहाँ से हुआ है यहां से चली जाया और देंदें यहांि FM घंव जाया यहांत चली जे तो धी शकर भी नहीं निकाया दело है यहां से जड़ करते हैं यह बाजिए तेरा बाप तुझे वी समय पहुचा दिया मुझे तेरा बाप मुझे आप रिंप अब यह रहा कर दिंगर हिंए थे आज के बाद इस देवीज में कदम मत तखना अपनी शकल भी से मत लिखाना इसकी आत्मा को शान्ती मिलेगी जाए यहां से दूर चलिजा मेरी नेद्रों से जाए चलिजा यहां से जाए एए एए. अज़ गदेः वहां? अज़ एदेः रहां? अज़ एटहां? अज़ एग लीड? अज़ एगाईगा? बतुolate व- अब work बाँ बाँ ór às अ खर रडिग दो आपूप मेड्य करते भी दो कि भी स्वित रडकिन अगर दो अखुश्र बहुट कि भी सही एडुर तर रड़ कि लुट एड़ दो कि अ बहुट कि अजित रडते लोल श्याग यौब आपूर आजको आजको अपके अने दो आज दिए है जो फ़ोसी याज्वा करका अज़ है बहुते है इने है अज-णे भी ट्रेओ कि आज़ है अज़ा है इने अज़ियो जब प्रुबा है है में एवता में दूरा पार जब एदे फिर जड़ ज़ छोरो इने अज़िक खर्णे़ और खर दो कर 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 दो मुस्से जो प्यार करता है वो मुस्से बिछड़ जाता है और ये मेरे साथ बच्पन से होता आ रहा है हुआ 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 है ये जाता है प्रिवा तुर्ण बov निर्ण कुछ कुलों जब्वा जब्वाइए चल अगर मैं मर गया ना तो तू मेरे बीना जी नहीं सकता क्योंकि मेरे मरने के बाद तुझे भी तुरंत बरना पड़ेगा तू मुझसे बचने ही पाएगा भाई करके बाद ही keyboard झांगर के बाद ही बाद ही शुझे बाद ही उपाण ही दुरंत जस्टार शुझे पहाएगा जयार ही या ठाद ही करता वाँ झाल झाल झाल